नमस्कार किसान भाईयो आपका नई वीडियो में स्वागत है और आप फार्मिंग बोस यूट्यूब चैनल की ये पहली वीडियो देख रहे हैं फार्मिंग बोस जो चैनल है इसमें आपको खेती से संबंदित हर परकार की जानकारिया मिलेगी जैसे कि आप फर्टिलाइजर की बीज की या कौन से पोदे में किस टाइप का ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं या किस समस्या का निधान आपको किस दवाई से या किस फर्टिलाइजर से आपको मिल सकता है खेती में काम आने वाले हर उस फर्टिलाइजर की जानकारी आपको फार्मिंग बोस यूट्यूब चैनल पे मिलेगी हम इसमें आपको जो किन्नू है उसके बारे में भी बताएंगे उसमें आप क्या ट्रीटमेंट किस टाइम पे कर सकते हो या किस बीमारी का इलाज आप क्या आपको फार्मिंग बोस यूट्यूब चैनल पे मिलेगी तो ये हमारी पहली वीडियो है आप इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा शेर करना पहली वीडियो में आज आपको एक फर्टिलाइजर के बारे में बताऊंगा जो कि अभी लॉंच होने वाला है और काफी चैनल पर आपको अलग टाइप की वीडियो मिला करेगी जिसमें हम एक्सपेरिमेंट करके भी आपको दिखाया करेगी। परिसान सातियों जैसे कि आप जानते हैं कि सेजेंटा एक बहुती बड़ी कंपनी है फर्टिलाइजर में सेजेंटा के काफी प्रोड़क्ट आपने यूज भी करें होंगे जैसे कि इनकी एक्टारा आती है या इनका जो परफैनो आती है काफी इनके फर्टिलाइजर और जो कीटना शक हैं वो आते हैं तो आज मैं इनका एक माइक्रो न्यूट्रेंट मार्केट में आने वाला है उसके बारे में आपको बताऊंगा तो इसका जो नाम है वो कूकल होने वाला है ये एक टाइप का माइक्रो न्यूट्रेंट है जिसमें आपको बोरोन, मैगनेशियम, कैलचियम, सलफर, मैगनेश ये सब चीज़ें इसमें मिलने वाली है इसके मेन कम्पिडिटर होंगे, उसकी भी बात मैं आपको बताऊंगा लास्ट में कि इसको कुल जो इनका फर्टिलाइजर आएगा, इसके कम्पिडिटर कौन होने वाले है तो वो चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा अभी ये मार्केट में आया नहीं है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा ये जून के पहले हफते के बाद बाद आपको मार्केट में मिलने की संभावना है तो इसका क्या प्राइस होने वाला है, वो चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा किस फसल में आप कितना डाल सकते हैं, वो चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा ये आपके लिए काफी फाइदे मन साबित हो सकता है, क्योंकि जिस परकार सेजेंटा कमपनी की अपनी एक ब्रैंड वैल्यू है उस परकार ये प्रोडक्ट भी एक नमर प्रोडक्ट अपने लिए लेकर आएंगे तो किसानों को ऐसे फर्टिलाइजर की जरूरत पढ़ती रहती है जिसमें कि उनको बार बार चिड़काओ ना करना पड़े एक ही फर्टिलाइजर से उनका काम चले तो ये कोकुल जो है ये फर्टिकेशन के लिए माइक्रो न्यूटेंट आ रहा है तो अब इसकी आगे बात कर लेते हैं कि इसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है तो किसान साथियों जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये इसके बारे में पूरी डिटेल दी हुई है ये आप बिल्कुल पोज करके भी देख सकते हो तो इसमें मुख्या रूप से जिंक, कैलशियम, बोरोन, मैगनीशियम, मैगनीज और एन पीके जैसी कि अपना नाइटोजन, फासफरोस और पोटाश हो गया वो चीज़े इसमें मिलने वाली है तो अगर देखा जाए तो काफी इसमें जो माइक्र न्यूटेंट होंगे वो एड़ कर दिये हैं तो काफी अच्छा होने वाला है ये फर्टिलाइजर किसानों के लिए ये आपके पोदे का स्वास्ट्य संतुलन बनाए रखेगा और उसे पूरन रूप से जो खुराक चाहिए होगी वो जड़के माद्यम से देता रहेगा क्योंकि एक बार इस फर्टिलाइजर को डालने के लिए डालने के बाद ये लंबे टाइम तक उसमें काम करेगा तो काफी अच्छा फर्टिलाइजर होने वाला है इसके बारे में सारी डीटेल्स यहां पी दी गई है जो कि आप वीडियो को पोज करके अराम से बढ़ सकते हो काफी अच्छी टेकनीक से इसे बनाया गया है तो इसकी जो टेकनीक है वो SRET टेकनीक जो है इसकी उससे इसको बनाया गया है और यहां पे आप देख सकते हैं कि इसमें कैलशियम, जिंक, बोरोन, मेगनेशियम का दे रखा है और उपर N-P के दे रखा है यह सब चीजे इसमें होने वाली है और यहां पे इसकी सारी डिटेल दे रखी है कि यह आपके पोदे को क्या-क्या फाइदे करेगा और आप किस फसल में इसको डालें मतलब सेजेंटा कंपनी तो कह रही है कि आप इसको हर फसल में यूज कर सकते हैं और आपके जो फसल होगी उसको इस परकार यह बैलन्स रखेगा उसमें हर चीज की यह पूर्ती करता रहेगा तो अब अगर बात करें इसकी डोज की तो डोज भी इन्होंने अपने जो यह कैटलोग दिया है इसमें डोज भी लिखी गई है कुकल की उपयोग के विवरन उपयोग की खुराक प्रती उपयोग 5 किलोग्राम प्रती एकड़ आप इसमें यूज कर सकते हो यानि कि आप एक किले में 5 किलोग्राम आपको इसे यूज करना इसे जड़ा भी यूज करना इसे कम भी यूज करना है तो उप्योग की वीदी भी इसमें दे रखिये कि इसे सीधे मिटी में छिड़का जाता है इसके साथ साथ औरगैनिक उर्वरक जैसे एनपी के शुक्षम पोश्चक तत्वों का उप्योग भी किया जा सकता है तो इसके साथ साथ आप और भी एनपी के टाइप का कोई भी फर्टिलाइजर हो तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं तो इसमें एक ही बार आपको यूज़ करना है इन्होंने इसे उप्योग करने का समय भी दे रखा है किसी भी फसल की बुआई से पहले भी आप इसे उप्योग करें और फिर अगर वो फसल थोड़ी बड़ी हो जाए उसमें आप पहला पानी दे रहें उस टाइम भी इसका यूज़ कर सकते हैं तो इसकी जो मात्रह है वो काफी कम है आप पांच किलो परती एकड़ आपको यूज़ करना है इसके गम्पिटिरिटर फर्टिलाइजर आते हैं उनकी डोस बहुत है किसी भी फर्टिलाइजर की डोस दस किलो ग्राम से कम परती एकड़ नहीं होगी लेकिन सिजेंटा का जो कोकुल आएगा उसकी डोज है पांच किलोग्राम प्रती एकड होने वाली है तो आपकी जेब पे भी इसका असर कम पड़ेगा क्योंकि इस टाइब के जो फर्टिलाइजर आते हैं वो बहुत महेंगे होते हैं कि रेट 2000 से उपर 25 किलो के बैक के होते ही होते हैं इसका रेट भी उनके पास जाने वाल है जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा बट इसकी अपने को क्वांटिटी कम यूज करनी है जिस वजह से अपने को अपनी जेब का काफी फाइदा होगा मान लो कि आप किसी फर्टिलाइजर को 10 किलो डाल रहे हैं और इसको 5 ही डालना है तो सिधा सिधा आदे पैसे आपके बच जाएंगे तो अब इसके अगर रेट की बात करें तो इसके रेट प्रती 5 किलो के 500 से 600 रुपे होने वाले हैं तो मान के चलो कि आपके इसके रेट जो है 100 रुपे किलो से उपर रहने वाले हैं 120-22 रुपे के आसपास इसके रेट रहने वाले हैं तो 25 किलो का इसका बैग 2500 रुपे से उपर उपर आपको मिलेगा और अब इसके अगर competitor की बात करें तो इनका सबसे बड़ा जो competitor है वो यारा मिला complex है यारा आप जानते हैं काफी बड़ी brand है fertilizer में और काफी नामी जो company है यारा है और उनका fertilizer आता है यारा मिला complex वो भी बहुत अच्छा fertilizer है पर इसकी और उसकी डोस का फरक है उसको आपको 10 kg प्रतियकड के हिसाब से डालना होता है पर इसको 5 kg ही प्रतियकड के हिसाब से डालना है तो आपकी जेपे भी फरक पड़ेगा जब ये दोनों product market में आ जाएंगे तो मैं इन दोनों product का अलग अलग आपको review करके दिखाऊंगा एक को 5 kg के हिसाब से डालेंगे और यारा वाले को 10 kg के हिसाब से फिर जो result आएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा तो हम हर fertilizer का हर कीटना शेका आपको live demo करके दिखाएंगे उसके बाद हम उनके बारे में आपको जानकारी देंगे तो ऐसी और जानकारी आगर आपको चाहिए तो आप हमारे farming boss YouTube चैनल को सबस्क्राइब करें हमारी वीडियो को आप जादा से जादा शेयर करें ताकि हमारा होसला बड़े और हम आपके लिए ऐसी और वीडियो भी लेके आ सकें और हम live demo करके आपको दिखाएं ताकि आपको भी संतुस्टी हो क्योंकि बहुत से YouTube चैनल fertilizer के बारे में बने हुए हैं कोई भी चैनल आपको इन चीजों के बारे में कोई demo करके नहीं दिखाता है सिधा आपको बता देता है कि ये fertilizer है इसको ये dose रखनी है ये फाइदे है लेकिन हम इसके फाइदे और नुकसान बिलकुल आपको demo करके दिखाए करेंगे इसलिए आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करवाएं और खुद भी करें धन्याबाद